अध्यक्त मोद है जन्रल डिफिन्ट रावर्ट डिफेंस सर्विसेज इस्टाफ काले वेलिंग्टन के इस्टुडेंट आपसर से इंटरेक्ट करने के लिए अपने एक सीडूल विजित पर थे एरफोर्स के यमाई 17 V5 हेलिकाप्टर ने कल 11 बज़ कल 48 मिनट पर सुलूर एरवेज से अपनी उडान भरी जिसे 12 बज़ कर 15 मिनट पर वेलिंग्टन में लैंड करना था सुलूर एरवेज के एरट्राइफिक कंट्रोल ने लगभग 12 बज़ कर 8 मिनट पर हेलिकाप्टर से अपना कांटेक्ट खो दिया बाद में कुनूर के पास जंगल में कुछ अस्थानी लोगों ने आग लगी हुई देखी जब वे भाग कर उस अस्थान पर पहुँचे तो उन्होंने मिलिट्री हेलिकाप्टर के आउसेस को आग की लग्तों से घिरा हुआ देखा अस्थानी परसासन से एक बचाओ दल उस जगह पर पहुँचा उन्होंने क्रैस साइट से सर्वाइवर्स को रिकवर करने का भी रियास किया उस असेस से जितने भी लोगों को निकाला जा सका उन्हों सब को यथा सिग्र वेलिंग्टन के मिलिट्री हास्पिटल पहुचा आया गया प्राप्त जानकारी के अनुसार उस हेलिकाप्टर में सबार कुल 14 लोगों में से 13 लोगों की मृत्ति हो गई जिन लोगों की दुर्वा के पूर मौते होई उन्हें चीफ आप डिफेंस स्टाफ, इनकी धर्म पत्नी स्रिमती बधुलिका रावत, उनके रक्षा सलाकार ब्रिगेडियर लख्विंदर सिंग लेड़र, स्टाफ आपसिर लेटनें करनल हरजिंदर सिंग और एर फोर्स हेलिकाप्टर क्रिव समेच आड़ फोर्स के नौ अन्य लोग सामिल हैं उनके नाम हैं विंग कमांडर प्रत्वी सिंग चोहान, स्क्वैडन लीडर पुलदीप सिंग, जुनियर वारंट आपसर राणा प्रताफदाश, जुनियर वारंट आपसर अरकल प्रदीप, और हविलदार सत्पाल राय, नायक गुरुषेवक सिंग, नायक जितंदर कुमा और लैंस नायक विवेक कुमार, लैंस नायक बीस आई तेजा, सभी पार्थिव सरीर को आज साम तक इंडियन एर फोर्स प्लेन से दिल्ली लाय आई आएगा, गुरुप कैप्टन वरुन सिंग, वेलिंग्टन के मिलिट्री हास्पिटल में लाइव सपोर्ट पर हैं, और दुर्गटना की सूचना प्राप्त होने पर कल ही भेज़ दिया गया है, उन्होंने घटना असल यो वेलिंग्टन हास्पिटल जाकर इस्थित का जाइजा लिया, इस दुर्गटना के संबंध में, इंडियन एर फोर्स द्वारा, एर मारसल मानुएंदर सिंग की अध्धि दिये गये हैं, इंक्वाइरी टीम के आफसर कल ही वेलिंग्टन पहुचकर अपना कारिक रारंभ कर दिया है, चीफ आफ डिफेंस स्टाफ का अंतिन संसकार, फुल मिलिटरी आउनर के साथ किया जाएगा, और अन्ने सभी मिलिटरी पर्सनल का अंतिन संसकार भी एप्रोप योनो के पर ती संवेज नाँ भी एपका अंतिन